असलाम अलेकूम एंड वेलकूम टॉ डॉक्टर नॉशीबस अमान स्केट सिलूशन्स फोफुली आप लोग अच्छे होंगे आज हम जिस टॉपिक पर बात कर रहे हैं दाट इस हाइफू मैं इसलिए इसके उपर दुबारा बात करना चाहरी हूँ आपको मैंने बताया था पहले भी हमने दिसक्स किया था कि बहुत अफ़र ऐसा होता है कि किसी चीज की बहुत जदा हाइप क्रियेट कर दी जाती है जब उसकी hype create कर दी जाएगी या की जाएगी तो आपको ऐसा लगना शुरू हो जाएगा देखने वाले को ऐसा लगता है कि उसके हर मसले का हल जो है वो उसी में है जब कैसा होता नहीं हर face individual होता है और हर face जो है उसके उपर किस चीज़ की किस procedure की ज़रूरत है और क्या correction देने से वो face आपको पहले से ज़ादा proportionate और corrected और youthful लगेगा यह बहुत ज़रूरी है कि इसको समझा जाए ऐसा नहीं हो सकता कि कोई एक चीज़ जो है वो ऐसी होगी जिससे हर problem solve हो जाएगा एक चोटा सा trick जो मैं आपको बताऊंगी वो आपके लिए बहुत जाता help पूलोगा और वो आपको बहुत अच्छे तरीके से यह judge करने में help करेगा या यह assess करने में help करेगा कि आपको इस चीज़ की requirement है या नहीं है हाइपो होता क्या है it's high intensity focused ultrasonic waves ठीक है या ultrasound waves होती है अच्छा वैसे तो ultrasound जो है वो कब से यूज़ हो रहा है और बहुत पुरानी technology है और वो हम उसको different organs जो है उनको internally देखने के लिए यूज़ करते हैं skin में for somehow जब भी आपको rejuvenation देनी है तो उसका तरीका या mechanism एक ही होता है चाहिए वो आप किसी भी procedure के थ्रू करेंगे that is जब हम किसी machine के थ्रू करेंगे तब इसका mechanism सेम ही रहता है I'm not talking about the injectables या botox या fillers क्या होता है कि skin में micro injuries दी जाती है और micro injuries जो है वो intern brain को बताती है कि यहां पे कुछ हो गया है कुछ खराब हो गया है और वो उसको rebuild करने के लिए या reconstruction के लिए order देता है और उसकी वज़ा से वहां पे फिर से collagen elastin जो है वो बनना शुरू होगी और फिर से repair का का काम शुरू हो जाएगा जो tightening treatments होते हैं उनका एक खास mechanism है ज्यादा तर उसमें जो heat है उसको involve किया जाता है और heat या thermal injury होती है जो के बहुत controlled form में होती है और वो वहां पे rejuvenation का process जो है वो दुबारा से start करती है एक जो अगर आपको lengthwise किसी चीज़ को उठाना है let's suppose कि अगर आप ये वहला angle देख रहे हैं और आप कहते हैं कि यहाँ पे मुझे sag feel होता है कि मेरी skin जो है वो यहाँ से धलकी भी है लटकी भी है then you don't require the tightening treatment. Tightening treatments आपको इस वकत required होगे जब आप इसको इस angle से खेंचना चाते हैं अगर आप ये नहीं करना चाते हैं और आप चाते हैं कि sag जो है वो खतम हो जाए उसको एक जगा के उपर हम ले आएं तो फिर maybe आप वो require नहीं करते हैं इसके different indications होते हैं आप कभी भी ये मत समझिए कि कोई एक procedure ऐसा होता है या ऐसा होगा जिसको कराने से आपका हर issue solve हो सकता है different जगा पे different indications होती है hypo is a very good treatment जब भी आपको tightening चाहिए, neck पे चाहिए या आपको उसके इलावा आपके face पे चाहिए, तब भी आप इसको use कर सकते हैं आपको neck के इलावा decalty पे चाहिए, तब भी use हो जाएगा आप अगर अपने abdomen पे use करना चाहते हैं, तब भी होगा आप अपने hands पे use करना चाहते हैं, तब भी हो सकता है but it depends, इसके लिए consultation is the most important thing पहले जब ये check कर लिया जाए कि आपके face पे किस चीज की requirement है और आपका face जो है, उस पे correction या youthful appearance के लिए किस चीज को करने की जरूरत है, या क्या correct करने की जरूरत है then the whole game starts अगर आपको ये लगता है कि हाइफू ऐसी एक treatment है जिससे हर किसी face को youthful appearance दी जा सकती है और correction की जा सकती है, तो it's not true G, जिन में जहां जरूरत है, जहां indicated है, वहाँ आप दरेंगे इसके results बहुत अच्छे है और multiple sessions नहीं चाहिए होते हैं but mostly face के उपर जो है, वो हमें 2-3 sessions जो है, वो required होते हैं जो gap दिर्मियान में होता है, वो 3 weeks से लेके somewhere between 6 weeks तक या 9 weeks तक जो हम लेके जा सकते हैं क्योंकि जब भी कोई ऐसा treatment होगा, जिसका full result जो है, वो आपको तीन महीने तक आता रहता है, और उसके बाद आपको full result मिलता है, या मिल सकता है, नजर आता है full result तो आप उतना gap उसके अंदर रख सकते हैं हाइफू जो है, वो एक tightening treatment है, जिसका जो mechanism of action है, that is thermal जिसमें heat जो है, वो involved होती है, और फिर वो आपकी skin को जो है, वो tight करेगी thermal injuries छोटी-छोटी minute होती है, जिनको दिया जाता है, जिसकी वज़ा से collagen elastin जो है, वो फिर से बनना शुरू हो जाती है, और फिर वो काफी अर्से तक stimulate होती रहती है इसलिए जहां पे हमें tightening required है, I am not talking about pore tightening please, लेकिन अगर आपकी skin में tightening की जाएगी, तो किसी हद तक pores भी आपको come dilated लगेगे, तो अगर आपकी skin जो है, उस पे हमें सिर्फ खाली tightening required है, then we could use this, लेकिन ये replacement of botox या जहां पे आपको filling की जरूरत है, replacement of filler जो है वो नहीं हो सकता, और बहुत सारे areas ऐसे होंगे या ऐसे faces होंगे जिनके उपर हमें threads की जरूरत होगी, तो फिर उसकी जरूरत भी रहेगी, ऐसा नहीं हो सकता कि एक ही treatment जो है, वो बहुत सारी treatments को replace कर सकता है hopefully आपके बहुत सारे जो questions है या बहुत सारी queries है वो clear हुई होगी, आपको ये समझ में आया होगा कि consultation क्यों important होती है और ये देखना क्यों important होता है कि हमें correction या youthful appearance देने के लिए एक face या individual face पे किस चीज़ की जरूरत है हाइफू is a very good treatment और हाइफू हम भी offer करते हैं patients को जहां पे indicated है या जिस face पे indicated है और हाइफू करके आप उसको बहुत अच्छा result दे सकते हैं वहाँ पे हम जरूर करते हैं और इसकी कोई age limit नहीं है males करा सकते है, females करा सकती है और अगर आपकी skin जो है वो आपको लगता है कि उसके अंदर substance कम है और आप aged भी नहीं है तो तब भी आप हाइफू को करवा सकते हैं और इसको consider किया जा सकता है individual face होता है और उसकी assessment अगर अच्छी होगी या सही होगी तो उसके बाद हम उसका treatment जो है वो decide करेंगे और उसका result भी फिर आपको बहुत अच्छा मिलेगा